भारत में बहुत से लोग ऐसे हैं जो एक नई गाड़ी का इंतज़ार कर रहे हैं और आज हम ऐसी ही आठ गाड़ियों की बात करेंगे जो कि कुछ ही महीनों के अंदर भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। तो हो सकता है कि इनमें से कोई ना कोई गाड़ी आपको अपनी फैमिली के लिए पसंद आ जाए। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है निसान एक्सट्रेल। एक्सट्रेल एक फाइव सीटर प्रीमियम एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी बारह लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन उन्नीस लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही स्पोर्टी और मस्कुलर है। कार को एरोडायनामिकली डिज़ाइन किया गया है, जिससे कार देखने में बहुत ही शानदार लगती है। सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिल जाएँगे, एलईडी डीआरएल और नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प मिलेंगे। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स इस कार में ऑफर हो जाने वाले हैं। अगर कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको मिलेगा टू लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 150 bhp की पावर और 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इसमें आपको एक ही ट्रांसमिशन मिलेगा जो कि है सिक्स स्पीड का ऑटोमेटिक। बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर से, तो कार का इंटीरियर बहुत ही प्रीमियम और लग्जरी है। आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस कार में ट्रैवल कर लोगे। स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत आपको इस कार में नहीं आएगी। 12 inch TFT driver display, heated steering wheel with paddle shifters, heads up display, ambient lighting, panoramic sunroof, electrically adjustable driver and co driver seat, ऐसे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाने वाले हैं। और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी आपको इस कार में बहुत ही बढ़िया मिल जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो नवंबर एंड या फिर दिसंबर स्टार्टिंग वीक्स में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी। नंबर टू पर आती है टोयोटा रश। रश एक सेवन सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी दस लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको सत्रह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। तो जिनकी फैमिली बड़ी है उनके लिए ये कार बहुत ही बढ़िया होने वाली है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। देखने में कार एकदम डिसेंट सी लगती है, लेकिन डिसेंट लुक्स में ही ये कार बहुत ही बढ़िया अपीयरेंस शो कर देती है। बात कर लेते हैं कार के इलेक्ट्रिकल्स के, तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेंगी, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स ऑफर कर दिए जाते हैं। अगर बात कर लेते हैं कार के इंजन की, तो कार में आपको मिलेगा 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन और दूसरा आपको मिल सकता है 1.4 लीटर का डीजल इंजन। फाइव स्पीड की मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपकी वाली गाड़ी मिल जाने वाली है। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का इंटीरियर बहुत ही कंफर्टेबल और स्पेशियस है। आप सात लोग आराम से इस कार में ट्रैवल कर लोगे। लेग रूम और हेड रूम को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। कार की लेंथ अच्छी खासी लंबी है। फीचर्स भी कार में आपको बहुत ही बढ़िया मिल जाएंगे, जैसे कि हो गया डिजिटल ड्राइवर डिस्प्ले, आपको मिल जाएगा इंफोटेनमेंट सिस्टम और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी आपको इस कार में बहुत ही बढ़िया मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो नवंबर 2023 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में आने वाली है। नंबर थ्री पर आती है जीप एवेंजर। एवेंजर एक फाइव सीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी है और ये जो कार है ये स्पेशली उन लोगों के लिए जिनकी फैमिली छोटी है और जिनका बजट भी थोड़ा सा कम है। आठ लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन चौदह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही खूबसूरत है, देखने में कार बहुत ही बढ़िया लगती है। और जो कार के इलेक्ट्रिकल्स हैं उसमें आपको एलईडी हेडलाइट्स ऑफर कर दी जाती है, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको बॉक्स शेप में एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स ऑफर कर दिए जाते हैं। तो ओवरऑल जो लुक्स है, जो इलेक्ट्रिकल्स हैं, वो आपको प्राइस के हिसाब से कार में बहुत ही बढ़िया मिल जाते हैं। अगर इंजन की बात करें तो कार में आपको मिलेगा 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑफर कर दिया जाने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो अंदर आप पाँच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस कार में ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। इंफोटेनमेंट सिस्टम जिसमें आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो कनेक्टिविटी मिल जाती है, cruise control, dual zone climate control, TFT driver display और जो सेफ्टी फीचर्स है वो भी आपको इस कार में बहुत ही शानदार मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो अक्टूबर 2023 तक ये कार भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है टाटा नेक्सॉन फेसलिफ्ट। नेक्सॉन का नया फेसलिफ्ट कुछ ही महीनों के अंदर भारतीय बाजार में आने वाला है और लोग इस कार का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं क्योंकि ये जो कार है ये इंडिया की बेस्ट एसयूवी है जिसको इंडिया में बहुत पसंद किया जाता है। नौ लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको पंद्रह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। इस कार की स्पॉटेड इमेजेस सामने आई है जिससे थोड़ा बहुत ये पता लगता है कि कार में आपको थोड़ा बहुत नया डिज़ाइन मिलेगा बाहर से, नए इलेक्ट्रिकल सेटअप आपको ऑफर किए जाएंगे और जो मेजर चेंजेस है वो आपको इसके इंटीरियर में देखने को मिलने वाले हैं। नया infotainment system, TFT digital driver display और जो उसका स्टीयरिंग व्हील है उस पर भी आपको कांच का एक टुकड़ा मिलता है जिसमें आपको टाटा का लोगो जलता हुआ मिलने वाला है। तो बहुत कुछ नया आपको इस कार में मिलने वाला है। हालांकि इंजन के सेटअप में कोई भी चेंज नहीं किया जाएगा। लोगों को लग रहा था कि डीजल इंजन बंद हो जाएगा तो ऐसा कुछ नहीं है। जो डीजल इंजन है वो इस साल भी आपको देखने को मिलेगा, पेट्रोल इंजन भी आपको मिलेगा और एक नया इंजन आपको देखने को मिलेगा जो कि है 1.2 लीटर का। तो बहुत कुछ आपको आने वाले नेक्सॉन में मिलने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये नेक्सॉन कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है तो नवंबर या फिर दिसंबर एंड तक ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी। नंबर फाइव पर आती है होंडा BR-V। ये एक सेवन सीटर एसयूवी है, तो ये कार भी उन लोगों के लिए जिनका बजट कम है और जिनकी बड़ी फैमिली है। दस लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको सत्रह लाख रुपए के अंदर मिल जाने वाला है। कार के जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उसमें आपको मिलेगी एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स इस कार में आपको ऑफर हो जाने वाले हैं। कार में आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे। बात कर लेते हैं इंजन की, तो कार में आपको मिलेगा 1.5 लीटर का आईवी टेक पेट्रोल इंजन जिसमें आपको 100 बीएचपी की पावर और 125 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इसमें आपको सीवीटी का ट्रांसमिशन मिलने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस कार में ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। Seven inch infotainment system, auto AC, wireless charging, drive modes भी आपको इस कार में मिलेंगे, पैनोरामिक सनरूफ, सेफ्टी के लिए six airbags, ABS, EBD, lane changing assist, ऐसे इतने सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाने वाले हैं। तो मैं कहूँ तो अगर आपको अपनी फैमिली के लिए कंफर्टेबल कार चाहिए और आपकी फैमिली बड़ी है तो आप थोड़ा बहुत इस कार के लिए रुक सकते हो। ये जो कार है ये जनवरी 2024 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है।
नंबर सिक्स पर आती है Hyundai Santa Fe. Santa Fe एक प्रीमियम फाइव सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 20 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 30 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। हालांकि इस कार का नया फेसलिफ्ट मतलब नया जनरेशन वाला मॉडल भी आ चुका है, लेकिन इंडिया में इसका पुराना जनरेशन ही लॉन्च किया जाएगा। बात करते हैं लुक्स की, तो कार का जो लुक्स है वो बहुत ही बोल्ड और मस्कुलर है और जो कार की लेंथ है वो भी अच्छी खासी लंबी है, जिससे ये पता लगता है कि अंदर आपको बहुत ही स्पेशियस और कंफर्टेबिलिटी मिलने वाली है। जो इलेक्ट्रिकल्स है उनकी जो विजिबिलिटी, जो परफॉर्मेंस है वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है, तो उनको लेकर भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। सब कुछ ए वन क्वालिटी का ही आपको इस कार में देखने को मिलने वाला है। बात कर लेते हैं इंजन की, तो कार में आपको मिलेगा टू लीटर का पेट्रोल इंजन जिसमें आपको मिलेगा सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। बात कर लेते हैं कार के इंटीरियर से, तो कार का इंटीरियर बहुत ही प्रीमियम और लग्जरी है। अंदर आपको 360 डिग्री का कैमरा मिलेगा, blind spot, dual zone climate control, TFT driver display, heads up display, ventilated seat और पैनोरामिक सनरूफ आपको ऑफर हो जाने वाला है। और आप पांच लोग आराम से इस कार में ट्रैवल कर लोगे, आपको लेग रूम या फिर हेड रूम को लेकर तो कोई भी दिक्कत इस कार में नहीं आने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी एंड या फिर फरवरी स्टार्टिंग में ये कार कंफर्म 2024 में लॉन्च होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है टोयोटा लैंड क्रूजर 250। ये जो कार है उसको 2024 में लॉन्च किया जाएगा और इसकी जो प्राइस है वो समथिंग रहेगी एक करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, लेकिन एक करोड़ लायक इसमें आपको लुक्स भी मिलता है और जो फीचर्स हैं, जो इंटीरियर का डिज़ाइनिंग है, जो ओवरऑल कार का डिज़ाइनिंग है वो भी यहाँ पर आपको शानदार मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो पुरानी वाली जो लैंड क्रूजर चलती थी उससे इंस्पायर्ड होकर लिया गया है और जो इसके इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी थोड़े बहुत वैसे ही कुछ के डिज़ाइन के आपको मिलते हैं। सामने आपको राउंड एलईडी हेडलाइट्स मिलती है, नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प मिलेंगे, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स इसमें आपको ऑफर कर दिए जाने वाले हैं। कार में आपको मिलता है 2.4 लीटर का हाइब्रिड इंजन जिसमें आपको 326 bhp की पावर और 630 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और इसमें आपको 8 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाता है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। 10 inch TFT driver display, 12.3 inch infotainment system, 14 speakers वो भी JBL के, 20 इंचेस के अलॉय व्हील्स और भी बहुत सारी चीज़ें आपको इस कार में मिल जाती है। तो दोस्तों अगर आपका बजट इतना है और आप इतनी सॉलिड एसयूवी को लेना चाहते हो तो आप बिल्कुल लैंड क्रूजर 250 को ले सकते हैं। नंबर एट पर आती है होंडा ब्रीज। ब्रीज एक फाइव सीटर प्रीमियम एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 12 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 20 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। ये जो कार है ये आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, एकदम आई कैची और मस्कुलर अपीयरेंस ये अपनी कार को इसका लुक्स दे देती है। कार के इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स, उन्हीं में आपको नीचे एलईडी डीआरएल और सबसे नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प मिलते हैं। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स इस कार में ऑफर करवा दिए जाते हैं। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको मिलता है 1.5 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन जिसमें आपको 195 bhp की पावर और 243 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलने वाला है और इसमें आपको सीवीटी का ही ट्रांसमिशन मिलेगा। इस कार में दोस्तों आपको ऑप्शनल में ऑल व्हील ड्राइव का भी ऑप्शन मिल जाने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो कार का इंटीरियर बहुत ही प्रीमियम और लग्जरी है। जब आप इनकी सीट पर बैठोगे तो एकदम राजा वाली आपको फील आएगी। तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। Auto AC, large infotainment system आपको यहाँ पर मिलने वाला जो कि बहुत ही बड़ा है। Wireless charging, TFT driver display, dual zone climate control, Honda connect technology, 12 speakers, safety के लिए एडास सिस्टम भी आपको इसमें मिलेगा, cruise control, lane keep assist, blind spot monitoring, ऐसे ऐसे बहुत सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जनवरी 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि इन आठ कार्स में से कौन सी गाड़ी आपको सबसे ज़्यादा यहाँ पर पसंद आई है और आप किसको लेना पसंद करोगे। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.